तो आप सभी साथियों को नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आज के इस लेट नाइट सेशन में। गर्मी बहुत होगी, आशा करता हूँ कि आप अपना देखभाल बेहतर तरीके से कर रहे होंगे और गर्मी से बचने का उपाय भी कर रहे होंगे। वाह, बहुत बढ़िया। सुधीर कंबोज जी जुड़े हैं। सुधीर जी कैसे हैं?
जी नमस्कार सर, बढ़िया सर। सर अच्छे हैं सर।
कैसे पड़ रही है आपकी तरफ गर्मी कैसे पड़ रही है?
सर यहाँ भी बहुत अच्छी गर्मी पड़ रही है सर, पैंतालीस डिग्री छियालीस डिग्री सर।
वाह वाह, ये हुई ना बात। राधे राधे बोल रहे हैं हमारे एक साथी सबको, है ना? ओके। अशोक कुमार जी राधे राधे बोल रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी राधे राधे। और जो है गर्मी बहुत चल रही है तो आप अ, इसमें क्या बहुत सारी सावधानी आप बरतते रहिए। आप लोग सब जानकार लोग हैं। अधिक से अधिक पानी पीजिए, जल्दी जल्दी पानी पीजिए। और ठंडा पानी बहुत ही ज़्यादा जो ठंडा होता है उससे दूर थोड़ा एकदम ज़्यादा मतलब मत पीजिए ठंडा, क्योंकि शरीर का टेम्परेचर सामान्यतः सैंतीस डिग्री होता है, बाहर का टेम्परेचर अभी सैंतालीस डिग्री है। तो आप एकदम से ज़्यादा ठंडा या कोल्ड ड्रिंक आइसक्रीम खाएँगे तो क्या होगा, अंदर विस्फोट होगा, अंदर गर्म है, ठंडा जाएगा तो फिर आपकी अ, सेहत पे पूरा असर पड़ेगा। और बहुत तेज़ धूप है तो थोड़ी देर इंतज़ार कर लीजिए, रुक जाइए, वहाँ पर मत जाइए, क्योंकि डिहाइड्रेशन हो जाएगा और फिर आपको कमजोरी होगी। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। और भोजन भी देख के करिए, एकदम ज़्यादा बहुत ज़्यादा भोजन मत करिए, गरिष्ठ भोजन, क्योंकि वो और गर्म करता है। तो ये तमाम चीज़ें सावधानी बरतते रहिए। और आज जो ये फटाफट सेशन होगा ये होगा सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स, जिसके बारे में प्राय सभी साथी जानते ही हैं। तो ये इतना इम्पोर्टेंट है कि सरल होते हुए भी सभी एग्जामिनेशन में अपना स्थान सुनिश्चित करता है ये सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स के क्वेश्चंस। तो कुछ क्वेश्चन यहाँ बना के लाया हूँ, फटाफट हम लोग जो है एक क्वेश्चन को दस सेकंड पे हल कर लेंगे, हो सकता है उससे कम समय में भी आप हल कर लेंगे, लेकिन आपको एक आइडिया हो जाएगा कि सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स में से कैसे सवाल पूछे जाते हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं अ, Sudhir ji, social security schemes जब बात आती है तो आपके मन में क्या बात आती है? अगर आपको इंटरव्यू में पूछ लिया जाए कि भारत सरकार की सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स के बारे में कुछ बताइए, तो आप कैसे उसको व्यक्त करेंगे? अपने शब्दों में बता दीजिए, सरल शब्दों में। सुधीर जी।
<clears throat> और कोई साथी बता पाएंगे <clears throat> कि सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स अगर जब आपको पूछ लिया जाए कि सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स क्या है तो आप उसको कैसे बताएंगे? जानते सब हैं लेकिन आ, बताने की शैली होती है, आप उसको अपने शब्दों में बताइए, कोई हर्ज नहीं, थोड़ी बहुत गलती हो जाएगी तो भी चलेगा, लेकिन जब ऐसा मौका मिले तो आप बताइएगा कि सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स भारत की एक महत्वाकांक्षी योजनाओं में से एक है। भारत में लोगों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से, लोगों को वित्तीय सुरक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से सामाजिक सुरक्षा योजनाओं को लॉन्च किया गया है, उनको शुरू किया गया है। व्यक्ति विशेष जीवन में विभिन्न चरणों में गुजरता है और जीवन के जिन जिन चरणों से गुजरता है उसकी जरूरतें भी उस आधार पर अलग अलग होती हैं और उसके जीवन के चरण और जरूरत के समय परिवारों को एक सामाजिक सहायता कैसे दी जाए, उससे बचत करके उसको उस समय के लिए किस तरह से सुरक्षा प्रदान किया जाए, ये योजनाएं जो हैं उस उद्देश्य से बनाई गई हैं। ये भारत सरकार की एक महत्वाकांक्षी व्यापक उनके कार्यशैली का एक जो योजना है सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स है। तो सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स जो है भारत में बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप जब सरकार बनी थी तो अपने नागरिकों की भलाई और कल्याण के लिए उसको सुनिश्चित जो है वित्तीय सुरक्षा प्रदान करने के लिए उनके देखभाल पर या एक जब वृद्ध हो जाएंगे तो उस उनको जो आजीविका के लिए, उनके आय के लिए, उनके आवास के लिए, ये सारी चीज़ें जो हैं उनको सुनिश्चित करने के लिए सामाजिक सुरक्षा योजनाएं शुरू की गई। सामाजिक जो सुरक्षा योजनाएं हैं वो इस समय के लिए कि मान लीजिए किसी के एक्सीडेंट में डेथ हो जाती है, विकलांग हो जाते हैं, तो उस समय वो बेरोजगार हो जाएगा, तो अपना जीवन यापन कैसे करेगा, ये सारी चीज़ों के लिए भी सोच के सुरक्षा योजनाएं बनाई गई हैं। मतलब आप बोल सकते हैं सामाजिक सुरक्षा योजना उन व्यक्तियों को और उनके परिवारों को वित्तीय और सहायता सामाजिक सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से बनाई गई है, जो एक उम्र में विकलांग, बेरोजगारी या ऐसी स्थिति में पहुंच जाते हैं जिनमें वो असक्षम हो जाते हैं। तो ये योजनाएं सुनिश्चित करता है कि उनकी बुनियादी ज़रूरतें पूरी हों, वो अपना व्यक्तिगत स्वास्थ्य देखभाल कर पाएँ और अन्य आवश्यक जो उनके जीवन के लिए सेवाएं हैं वो उनको पहुंच पाए। मतलब समझ लीजिए एक सामाजिक न्याय उनको मिल पाए, सामाजिक कल्याण मिल पाए, उसी भाव को बढ़ावा देने के उद्देश्य से और गरीबी में, गरीबी की स्थिति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए सामाजिक सुरक्षा पेंशन जो योजनाएं हैं उनको शुरू किए गए।
तो आज उसी पे ही हम सवाल शुरू करेंगे यहाँ पर कि गवर्नमेंट के सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स जो है, जो भारत सरकार के जो डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज हैं उनके द्वारा ये शुरू किया गया। इसके सवाल फटाफट लेते हैं, आप लोग चैट बॉक्स में जो है आंसर लिखते जाइएगा, हम सवाल पे चर्चा करते जाएँगे। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, देखिए, what is the annual premium for Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana. तो तीन सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स आज इन पर चर्चा करने जाएँगे हम लोग। और ये तीन जो सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स हैं, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और अटल पेंशन योजना पे ये सवाल आज बनाए गए हैं। तो पहला सवाल है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, इसके एनुअल प्रीमियम के बारे में पूछा गया और ऑप्शन आपके दिए हैं रुपये तीन सौ तीस, रुपये बारह, रुपये चार सौ छत्तीस और रुपये दो सौ पचास। तो सीधा आंसर आप लोगों को याद है, चार सौ छत्तीस रुपये है, जो एक जून दो हज़ार, ये कब से बढ़ाया गया है? चार सौ छत्तीस रुपया एक जून दो हज़ार बाईस से ये बढ़ाया गया है। पहले ये तीन सौ तीस रुपये था। तो इसका जो प्रीमियम बढ़ा है जो है आपका एक जून जो P M J J B Y का जो प्रीमियम है ना, <clears throat> अभी बता देते हैं हम आपको। प्रीमियम रिवाइज कब हुआ है, किसी साथी को याद है? एक जून ही है, लेकिन रिवाइज प्रीमियम जो है वो बढ़ा है आपका <clears throat> एक जून 2022 से। जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना पहले तीन सौ तीस रुपये था, वो चार सौ छत्तीस रुपये हो गया। साथ ही साथ इनको एक क्वार्टरली एंट्री के समय भी प्रीमियम बाइफरकेट किया गया है। तो अभी तो हम लोग फिलहाल इस सवाल पर डिस्कस कर रहे हैं। सवाल पूछा गया है चार सौ छत्तीस रुपये प्रीमियम जो है वो सालाना होगा, इसका आंसर एनुअल प्रीमियम। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए, what is the coverage amount under Prime Minister Jeevan Jyoti Bima Yojana. Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana के तहत मैक्सिमम कवरेज कितना है? तो यहाँ पर सीधा जवाब ऑप्शन आपका देख के ये आप लोग लगा दिए होंगे, एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, है ना। तो डबल इंजन की सरकार, जैसा कि आप लोग देखते होंगे मीडिया में, भारत जो है लोकतंत्र के सबसे बड़े पर्व को मना रहा है, लोकसभा चुनाव। और पूरी दुनिया में अभी भारत में 97 करोड़ जो है रजिस्टर्ड वोटर हैं। सोचिए 100 करोड़ जो है वोटर्स हैं।
और खेला हो गया अभी, है ना, सब चुनाव उनाव का खेला चल रहा है। तो इसी बीच ये जब हम आंकड़े सुनते हैं तो हमें एक बड़ा अपॉर्चुनिटी भी दिखता है कि हम बैंक में काम कर रहे हैं, हमें एक बड़ा अपॉर्चुनिटी है। सौ करोड़ वोटर हैं, जवान देश है, एकदम यंग एनर्जेटिक देश है, मतलब इनके साथ कुछ भी चीज किया जाएगा उनका युवा जोश उत्साह और जो है सारा चीजें जो है वो परिणाम को जो है परिलक्षित कर लेगा। तो यहाँ पर कवरेज जो है दो लाख रुपए है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, what is the age group eligible for Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana? Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana के सब्सक्राइबर बनने के लिए जो एज क्राइटेरिया क्या है, ऑप्शन आपके कुछ इस प्रकार हैं: अट्ठारह से पचास वर्ष, अट्ठारह से साठ साल, अट्ठारह से पैंसठ वर्ष और अट्ठारह से सत्तर वर्ष। तो अगर कोई सब्सक्राइबर या भारत का नागरिक प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का लाभ लेना चाहता है, सब्सक्राइबर बनना चाहता है, तो उसकी आयु सीमा होगी अट्ठारह से पचास वर्ष। और एक कंडीशन ये है कि अगर वो अट्ठारह से पचास वर्ष के बीच एंट्री ले लेता है तो पचपन वर्ष तक और इसको कंटिन्यू कर सकता है, बशर्ते कंडीशन यही है कि वो पचास साल के अंदर वो उसमें एंट्री ले ली तो उसको कंटिन्यू कर सकता है। तो अट्ठारह से पचास साल इसका एलिजिबल जो है एज क्राइटेरिया है। और अगर ये सवाल पूछा जाए कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना मैक्सिमम कितने साल तक चलाया जा सकता है, तो पचपन साल तक चलाया जा, जा सकता है, बशर्ते कंडीशन ये है कि वो एंट्री अट्ठारह से पचास के बीच में कर लिया हो। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, when does the coverage under Prime Minister Jeevan Jyoti Bima Yojana renew? जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना है वो कब रिन्यू होता है ये कहा गया है। तो ये जीवन ज्योति बीमा योजना जो होता है एनुअल बेस पर रिन्यू होता है, एनुअली रिन्यू होता है। हालाँकि एंट्री करते समय क्वार्टरली एंट्री दिया जाता है, लेकिन रिन्यूअल जो है एनुअली बेसिस पर होता है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, which organisation manage Prime Minister Jeevan Jyoti Bima Yojana? कौन जो है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना को मैनेज करता है? मतलब इसमें जो चार सौ छत्तीस रुपए है उसमें उसके तीन भाग होते हैं। एक तो इंश्योरेंस कंपनी होता है जिसको प्रीमियम जाता है, और एक एजेंट को जाता है, और फिर एक बैंक को एडमिन चार्ज आता है। तो बैंक वाला एडमिन चार्ज तो आप बैंक ले लेते हैं, जो इंश्योरेंस कंपनी को पैसा भेजते हैं वो किसको भेजते हैं? तो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में इंश्योरेंस जो है मैनेज करता है कौन? ऑप्शन इस प्रकार है, life insurance corporation of India, state bank of India, ICICI Lombard और नेशनल इंश्योरेंस कंपनी। तो हमारे बहुत सारे साथी जो हैं आप ये बता रहे हैं, और ये life insurance corporation of India इसका सही आंसर है। राहुल अग्रवाल जी एसबीआई कैसे लिख रहे हैं आप? ये तो लाइफ इंश्योरेंस।
हाँ सर, हमारे यहाँ जो होता है वहाँ एसबीआई रहता है सर इसका स्पॉन्सर, ग्रामीण बैंक में।
हाँ, नहीं नहीं, स्पॉन्सर स्पॉन्सर नहीं पूछ रहा है। ये क्या होता है, जो क्लेम कौन देता है, क्लेम क्लेम सेटलमेंट एलआईसी करता है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का, ठीक है।
सर अ, जैसे कि हमारे यहाँ जो अ, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना है वो एनआईसी करती है।
हम्म, हाँ, एनआईसी करती है।
और हाँ, और स्टेट बैंक जो होता है वो पीएमजेजेबीवाई करता है, क्योंकि उसका लोगो भी उस पर लगा रहता है सर।
तो वो,
बोलेंगे तो मैं आपको भेज दूंगा।
हाँ, बट एग्जामिनेशन में आए तो life insurance corporation of India को टिक कराई करिएगा। हो सकता है उनका इंटरनल कोई टाई अप किया होगा उन्होंने, बट ये जो पॉलिसी है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का, वो है लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन इंडिया के साथ ये मैनेज करती है, है ना। तो
तो सर हम अगर मान लीजिए हमारे यहाँ कोई क्वेश्चन पूछता है तो हम क्या जवाब देंगे सर?
एलआईसी, क्योंकि अगर पर्टिकुलर आपकी पॉलिसी लिख लिएगा कि एज पर कौन सा बैंक है आपका की,
तो सीआरजीबी।
हाँ, एज पर सीआरजीबी पूछ लेगा तो आप उसकी पॉलिसी में अगर ऐसा जिक्र किया गया है आपके प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना की स्कीम पढ़िएगा और उसके मैनुअल ऑफ इंस्ट्रक्शन में लिखा हुआ है तो आप वो ऐसा लिखिएगा। अदरवाइज कॉमन जो क्वेश्चंस पूछेंगे जिसमें कोई बैंक का इंटरनल जिक्र नहीं होगा तो वहां पर life insurance corporation of India है, एलआईसी, ठीक है, बराबर।
ठीक ठीक।
Okay. What is the annual premium for Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana? Suraksha Bima Yojana जो एक्सीडेंटल डेथ जो होता है, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवरेज है। एक्सीडेंटल डेथ हो जाने पर या एक्सीडेंटल जो एक्सीडेंट होने पर अगर डिसेबिलिटी हो जाती है तो उस कंडीशन पे एक कवरेज देता है। इसके लिए एनुअल प्रीमियम पूछा गया है, तीन सौ तीस रुपये, बारह रुपये, बीस रुपये, दो सौ पचास रुपये। तो सीधा जवाब दो जो है सी सभी साथी दे रहे हैं, और ये बीस रुपये इसका प्रीमियम है। बीस रुपये प्रीमियम में अट्ठारह रुपये इंश्योरेंस कंपनी को जाता है, जैसे कि हमारे राहुल जी ने बता ही दिया कि वो न्यू इंडिया इंश्योरेंस को जाता है, एनआईसी को जाता है। और एक रुपये जो है एडमिन चार्ज है, एक रुपये जो है बीसी कमीशन जाता है। What is the coverage amount for accidental death under Prime Minister Suraksha Bima Yojana? तो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर सुरक्षा बीमा योजना एक ऐसी सामाजिक सुरक्षा योजना है जिसके तहत एक्सीडेंट होने की स्थिति में अगर मृत्यु हो जाती है तो कितने रुपए का कवरेज इसमें मिलता है? एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख। तो ये दो लाख रुपए का इंश्योरेंस कवरेज है एक्सीडेंटल डेथ की स्थिति में। <clears throat> तो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना जहाँ सामान्य मृत्यु या किसी भी कारण से मृत्यु होती है तो कवरेज होता है, वहाँ पर प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना एक्सीडेंट की वजह से अगर डेथ हो जाती है, मतलब ऐसी मृत्यु जिसमें उस व्यक्ति का हाथ ना हो, वो उसके स्थिति में एक्सीडेंट हो जाता है, तब ये दो लाख रुपए मिलेगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए। What is the coverage amount for partial disability under Prime Minister Suraksha Bima Yojana? Prime Minister Suraksha Bima Yojana में एक्सीडेंट हो जाता है और एक्सीडेंट के बाद वो पार्शियल डिसेबल हो जाता है, तो कितना कवरेज मिलेगा? पचास हजार, एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख। अब हमारे राहुल जी बता दीजिए जरा पार्शियल डिसेबिलिटी किसे कहेंगे? एक्सीडेंट हो जाता है, पार्शियल डिसेबिलिटी किसे कहेंगे बता दीजिए राहुल जी।
सर परमानेंटली जैसे कि डिसेबिलिटी हो जाए, जैसे कि एक हाथ टूट जाए पूरा काम ना करे, एक पैर हो टूट जाए तो उसको।
अच्छा, अगर दुर्घटना हो जाती है और एक हाथ टूट जाता है तो पार्शियल डिसेबिलिटी कहते हैं।
हम्म।
एक आंख खराब हो जाता है सिर्फ तो पार्शियल डिसेबिलिटी, एक पैर खराब हो जाता है तो पार्शियल डिसेबिलिटी।
हम्म।
तो पार्शियल डिसेबिलिटी हो जाता है तो उसमें कवरेज मिलता है एक लाख रुपया प्रधानमंत्री जीवन ज्योति प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में अगर एक्सीडेंटल एक्सीडेंट हो गया और पार्शियल डिसेबल हो गया, मतलब एक हाथ कट गया, एक हाथ खराब हो गया, तो एक लाख मिलेगा। अब आते हैं अगर परमानेंट डिसेबल हो गए, परमानेंट डिसेबल हो गए तो दो लाख। परमानेंट डिसेबिलिटी में क्या होता है? दोनों हाथ कट गए, एक हाथ या एक पैर कट गया, एक हाथ और एक आंख कट गया, तो इसको परमानेंट डिसेबिलिटी माना जाता है। अब आते हैं what is the age group eligible for Prime Minister Suraksha Bima Yojana. प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में भाग लेने के लिए, उसमें लाभ लेने के लिए आयु सीमा क्या क्या है? तो जैसा हम प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में देखे थे अट्ठारह से पचास बरस, यहाँ पर अट्ठारह से सत्तर बरस है। अट्ठारह से लेके सत्तर वर्ष तक की आयु के नागरिक जो हैं इस योजना का लाभ ले सकते हैं। और इस योजना का लाभ लेने में अगर उनकी दुर्घटना की वजह से मृत्यु हो जाती है या परमानेंट डिसेबिलिटी या या पार्शियल डिसेबिलिटी हो जाते हैं तो मैक्सिमम कवरेज जो है दो लाख मिलता है। पार्शियल डिसेबिलिटी में एक लाख, परमानेंट डिसेबिलिटी में दो लाख और डेथ हो जाती है एक्सीडेंट में तो दो लाख। चलिए, which type of accident does Prime Minister Suraksha Bima Yojana cover? निम्नलिखित में से कौन से टाइप के एक्सीडेंट जो हैं प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में कवर होते हैं? Only road accident, only work place accident, only household accident, all type of accident. हाँ राहुल जी, कौन सा एक्सीडेंट जो है कवर करेगा?
All type sir.
बहुत बढ़िया। ऑल टाइप के एक्सीडेंट जो हैं कवर होंगे, लेकिन एक्सीडेंट जो है कवरेज मिलता है, जैसा कि स्कीम्स में कहा गया है कि एक्सीडेंट से अगर कोई दुर्घटना से अगर उनकी मृत्यु हो जाती है या डिसेबिलिटी हो जाती है तो कवरेज मिलेगा। Which organisation manage prime minister Suraksha Bima Yojana? Prime minister Suraksha Bima Yojana जो है कौन मैनेज करता है? जैसे प्राइम मिनिस्टर जीवन ज्योति बीमा योजना एलआईसी मैनेज करता है, तो सुरक्षा बीमा योजना जो है जनरल इंश्योरेंस कंपनी मैनेज करती है। जैसे कि निक जो आपका, आपके यहाँ राहुल जी कौन करता है? न्यू इंडिया इंश्योरेंस
एनआईसी, हाँ, न्यू इंडियन।
है ना, तो वो इसी तरह से जनरल इंश्योरेंस कंपनी जो है इसको मैनेज करते हैं। अगला सवाल देखिए, what is the minimum age to join Atal pension Yojana? Atal pension Yojana के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी है ज्वाइन करने के लिए? अट्ठारह वर्ष, इक्कीस साल, पच्चीस साल और तीस साल। तो ये तो जानते ही होंगे आप लोग कि minimum age of entry to join Atal pension Yojana eighteen years है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, what is the maximum age to join Atal pension Yojana? Atal pension Yojana को ज्वाइन करने के लिए मैक्सिमम एज कितना है? Forty years, forty five years, fifty years, fifty five years. ये जितने भी सवाल आज स्क्रीन पर पूछे जा रहे हैं आपको, वो वो कहीं ना कहीं किसी न किसी एग्जाम में आया हुआ है। तो ये इतने मतलब इम्पोर्टेंट हैं कि हर एग्जामिनेशन में आते हैं, इसलिए नंबर ऑफ क्वेश्चन आपको बढ़े हुए नजर आ रहे हैं। तो मैक्सिमम एज जो अटल पेंशन योजना का है वो है फोर्टी ईयर्स है। तो अट्ठारह साल मिनिमम, मैक्सिमम फोर्टी। तो अट्ठारह साल से लेकर चालीस साल ये एंट्री एज है और वो मैक्सिमम साठ साल तक जमा करेगा। साठ साल के बाद जो है उनको पेंशन मिलेगा। What is the minimum monthly pension guaranteed under Atal pension Yojana? Atal pension Yojana एक गारंटीड पेंशन योजना है जो कुछ अमाउंट्स में फिक्स किए जाते हैं। यहाँ पर मिनिमम मंथली पेंशन का अमाउंट पूछा गया है। तो मिनिमम मंथली पेंशन इस जो स्कीम्स है अटल पेंशन योजना में, उसमें वो राशि है पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार। तो सभी लोग सही जवाब दे रहे हैं, बी पर लिख रहे हैं, मंजू जी लिख रहे हैं बी, तो सही होगा। मिनिमम जो है एक हज़ार, एक हज़ार, दो हज़ार।
सर
हाँ जी।
सर ये कह रहा था सर, जैसे कि आप हम लोग जो है नए पेंशन अ, में लागू हो गया हम लोग में न्यू पेंशन और ओल्ड पेंशन, तो सर न्यू पेंशन में कई बार पेपर में पढ़ते हैं कि उसमें पेंशन जो मिलता है वो लगभग बहुत कम मिलता है।
हम्म
लगभग अगर रिटायरमेंट में हमको अ, अपने मैक्सिमम सर क्या नाम है, सैलरी पर चले जाते हैं, उसके बाद भी उनको लगभग दो हजार तीन हजार बस इतना ही मिल पाता है न्यू पेंशन में। और ओल्ड पेंशन में तो मतलब लगभग लगभग हाफ ही मिलता है। तो सर दोनों में से डिफरेंसेस क्या है मतलब?
आप अ, अटल पेंशन योजना की बात कर रहे हैं कि न्यू पेंशन स्कीम की बात कर रहे हैं आप?
New pension scheme sir.
वो अलग से मैं डिस्कस करके बता दूंगा, उसकी बेनिफिट भी बता दूंगा। एनपीएस स्कीम की बात है ना?
जी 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 सर।
हाँ, और आपके लिए क्या बेनिफिट होगा वो भी बता दूंगा एनपीएस में, है ना। एक आप
सर मतलब दोनों में से अब हल्का हल्का खाली बता दीजिए सर, दोनों में से बेटर कौन है, ओल्ड पेंशन की या new pension scheme?
Old pension better है, जो ओल्ड पेंशन है, है ना।
हम्म।
और पेंशन को भी कैसे बेटर बनाया जाएगा उसके लिए भी तरीके हैं, लेकिन दोनों में कंपैरिजन करके बता दूंगा और दोनों में क्या अच्छा रहेगा वो भी बता दूंगा।
हम्म।
किसी दिन एक छोटा सा सेशन ले लूंगा, बता दूंगा, इम्प्लीमेंटेशन के लिए अच्छा रहेगा आपके, है ना।
ओके। ठीक।
यहाँ पर हम लोग सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स की चर्चा कर रहे हैं। तो ये अटल पेंशन योजना में मिनिमम जो पेंशन होगा वन थाउजेंड होगा। और जैसे कि हमारे राहुल जी बता रहे हैं, तो आप लोग के लिए ना एक और भी चीज़ें हैं जो आपके अ, लिए सिक्योरिटी प्रदान करेगा, क्योंकि आप एक हायर इनकम में या मिडिल इनकम ग्रुप में आते हैं, तो अ, बहुत सारी चीज़ों को हमको जानना बहुत ज़रूरी होगा। तो मैं अलग से उसको।
अब तो सर शायद अटल पेंशन योजना हम लोग की तो नहीं ना है सर, क्योंकि जो भी टैक्स पे।
अटल पेंशन अटल पेंशन योजना आपका नहीं है, क्योंकि टैक्स फेयर को हटा दिया गया है।
हाँ। टैक्स हटा दिया गया।
ये अटल पेंशन योजना से आप उसको कोरिलेट मत करिए। अटल पेंशन आपका, आपके लिए अलग चीजें हैं।
अच्छा।
वो ये तो सिर्फ ऐसे लोगों के लिए जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं, है ना, अनऑर्गेनाइज गैर संगठित क्षेत्र में काम करते हैं उनके लिए। आप तो संगठित क्षेत्र में काम करते हैं, है ना, आपका ग्रेजुएटी सारी चीजें मिलती हैं।
जी सर।
तो अ, ये जो है अनऑर्गेनाइज सेक्टर में, मान लीजिए कोई बर्फ फैक्ट्री में कोई काम कर रहा है, कोई गरीब है, कोई खेती में काम कर रहा है, इनके लिए। तो यहाँ मिनिमम पेंशन है एक हजार। अगला सवाल देखते हैं, what is the maximum monthly pension guaranteed under Atal pension Yojana. Maximum pension कितना होगा? एक हजार, दो हजार, तीन हजार, चार हजार, पाँच हजार। तो मैंने बताया था पाँच हजार मैक्सिमम होगा, मिनिमम एक हजार। अगला सवाल, who is the Atal pension Yojana mainly targeted at. अभी मैं बातों बातों में बता दिया कि अटल पेंशन योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है, ऐसे लोगों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना पेंशन के रूप में जब वो असक्षम हो जाएं, ऐसी स्थिति में पहुंच जाएं जब वो साठ साल के हो जाएं, कमाने लायक न रहें, तो उस समय उनके आजीविका, स्वास्थ्य देखभाल करने के लिए कुछ पैसे मिल जाए मंथली बेसिस पर, ताकि उनकी आजीविका चल पाए। ऐसे लोगों के लिए टारगेट है, लेकिन वो टारगेट है अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर वर्कर इनके टारगेटेड हैं। तो यहाँ पर है अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में काम कर रहे जो वर्कर हैं उनको लक्ष्य बनाया गया है ताकि उनको एक सामाजिक सुरक्षा पेंशन मिल सके।
अगला सवाल है, what is the contribution period for a subscriber joining Atal Pension Yojana at the age of 25 to receive a pension of 5000? यहाँ पर एक सवाल कर दिया है, अगर कोई व्यक्ति, अगर कोई सब्सक्राइबर 25 साल की उम्र में अटल पेंशन योजना को ज्वाइन करता है तो उसको पाँच हजार रुपये पेंशन पाने के लिए कितने साल जो है जमा करना पड़ेगा, ये पूछा गया है। तो वो कितने साल कंट्रीब्यूट करेगा? तो 25 साल की उम्र में एंट्री लिया है, जमा करना होगा उसको 60 साल, तो 35 साल और जमा करना पड़ेगा। कितना जमा करना पड़ेगा? 35 साल और जमा करना पड़ेगा। तो वही पूछ रहा है 35 साल, क्योंकि 25 साल की एज में एंट्री लिया है, 35 साल जमा करेगा तो 60 साल हो जाएगा। 60 साल जैसे हो जाएगा उसका एक कॉर्पस तैयार हो जाएगा और फिर पेंशन स्टार्ट हो जाएगा। चलिए, under Atal Pension Yojana if the subscriber dies before 60 years who receive the accumulated corpus. अगर कोई अटल पेंशन योजना का सब्सक्राइबर है, 60 साल की उम्र से पहले उनकी मृत्यु हो जाती है, तो उसका जो कॉर्पस है, जो संचयित जो धन है, कॉर्पस है, उसको कौन पाता है? तो spouse, children, nominee amount is forfeited. यहाँ पर ये बोला गया है कि अटल पेंशन योजना में सब्सक्राइबर 60 साल से पहले मृत्यु हो जाती है तो ऑप्शन होता है, या तो उसके स्पाउस जो है उसको चला सकता है, पेंशन लेने के लिए पेंशन भी पा सकता है, और अगर वो नहीं पेंशन लेना चाहता है तो एक्युमुलेटेड कॉर्पस जो है उसको मिल जाएगा। तो किसको मिलेगा? वो स्पाउस को मिलेगा। किसको मिलेगा? स्पाउस को मिलेगा। तो यहाँ पर उसका आंसर होगा स्पाउस। अगला सवाल है, which of the following scheme provide pension. निम्नलिखित में से कौन सी योजना जो है पेंशन प्रोवाइड करती है? ऑप्शन इस प्रकार हैं, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, अटल पेंशन योजना, नन ऑफ the above. तो यहाँ पर सीधा आपको पता ही है कि अटल पेंशन योजना सामाजिक सुरक्षा पेंशन देने के लिए असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले मजदूरों के लिए एक विशेष महत्वाकांक्षी योजना है, जिसमें एक अंशदान करते हुए 18 से 40 वर्ष की उम्र में एंट्री ली जा सकती है और 60 साल तक जमा करना होगा। फिर उसके बाद 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 के राशि में राशि में एक गारंटीड पेंशन अमाउंट की प्राप्ति वो ले सकते हैं अंशदान के आधार पर। तो यहाँ पर है Atal pension Yojana. Which of these scheme was launched to provide life insurance coverage? निम्नलिखित में से कौन सी योजना है जो लाइफ इंश्योरेंस कवरेज प्रदान करता है? तो लाइफ इंश्योरेंस कवरेज प्रदान करता है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना लाइफ कवरेज प्रदान करता है। हालाँकि बोथ ए एंड बी प्रदान करते हैं। ये थोड़ा आप इसमें भी लाइफ कवरेज होता है, इसमें भी लाइफ कवरेज होता है, लेकिन चूँकि इसमें जो पार्शियल और परमानेंट डिसेबिलिटी भी कवर होता है, तो लाइफ इंश्योरेंस कवरेज के लिए प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना अप्रोप्रिएट आंसर है। अगला, what is the common enrolment period for Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana, Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana each year? तो एक कॉमन इनरोलमेंट पीरियड है दोनों के लिए, वो कौन सा है? एक अप्रैल से इकतीस मार्च, एक जून से इकतीस मई, एक जनवरी से इकतीस दिसंबर, एक जुलाई से तीस जून। तो आप देखे होंगे अभी आप लोग के खाते से कट रहा होगा, अगर आप प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के लिए होंगे तो अकाउंट से भी कट रहा होगा और वो कवरेज स्टार्ट होगा एक जून से इकतीस मई तक। तो ये इनरोलमेंट पीरियड है आपका एक जून से लेके इकतीस मई तक। <clears throat> अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर देखिए, Which of the following is true about the auto debit feature of Prime Minister Jeevan Jyoti Bima Yojana? Auto debit facility, it is optional, it is mandatory, it is only for government employee, it is available only for the first year. तो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में एक मैंडेटरी है auto debit, auto debit facility, तो ये मैंडेटरी या ऑप्शनल बिल्कुल नहीं है। अगला सवाल यहाँ पर, how can one subscribe to P M J J B Y and P M S B Y? Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana, Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana को एक व्यक्ति कैसे सब्सक्राइब करेगा? बैंक और इंश्योरेंस कंपनी के माध्यम से, या केवल बैंक से, या केवल इंश्योरेंस कंपनी से, या गवर्नमेंट ऑफिस से? तो हमारे राहुल जी बता रहे हैं इस, हाँ राहुल जी, आ, क्या सही बता रहे हैं आप? <clears throat>
हाँ सर, इंश्योरेंस कंपनी भी तो एलआईसी भी तो करती है सर।
जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना है और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना है, ये बैंक्स और पोस्ट ऑफिस से होते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक मैंडेटरी चीज होता है, वो होता है आपका बैंक का अकाउंट। क्या होता है?
राहुल जी?
बैंक अकाउंट सर, सही कह रहे हैं।
बैंक अकाउंट मैंडेटरी है। एलआईसी के पास बैंक का अकाउंट कहाँ से होगा, ऑटो डेबिट कैसे करेगा? इसलिए वो उत्तर गलत है, है ना?
ठीक सर, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था।
कोई बात नहीं, वो इंश्योरेंस करता है वो अलग बात है, है ना, लेकिन आपके लिए यहाँ पर जो पॉलिसी बनाई गई है वो है केवल केवल ओनली थ्रू बैंक्स, क्योंकि इनके लिए एक मैंडेटरी कंप्लायंस है कि इन बैंक का अकाउंट होना इनके लिए मैंडेटरी है। जब मैं पॉलिसी पढ़ाऊँगा तो पॉलिसी वाला वीडियो देख लीजिएगा, उसमें मैंने बताया कि इसके लिए एक मैंडेटरी है कि बैंक का अकाउंट होना इनके लिए बहुत ज़रूरी है, उस बैंक के अकाउंट के साथ ये लिंक्ड होगा। बताया होगा ना राहुल जी, याद आ गया अभी आपको ना?
जी सर, जी सर।
तो ओनली थ्रू बैंक्स होगा इसका आंसर। अगला, what is the main aim of the Atal pension Yojana? तो ये मैं अभी चर्चा में बता ही दिया कि अटल पेंशन योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है। ऑप्शन कुछ इस प्रकार है, to provide life insurance, to provide health insurance, to provide a fix pension after retirement, to provide educational loan. तो अटल पेंशन योजना का मुख्य उद्देश्य है कि एक ऐसी उम्र पर पहुंचने के बाद जहां वह सक्षम हो जाते हैं या रिटायरमेंट ले लेते हैं, तो उनको आजीविका चलाने के लिए, स्वास्थ्य का देखभाल करने के लिए, खाने पीने के लिए या खुद की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एक जो है निश्चित पेंशन राशि मिलती है। इसको बोलते हैं Atal pension Yojana. Under which ministry do prime minister Jeevan Jyoti Bima Yojana, prime minister Suraksha Bima Yojana schemes operate? ये जो सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स है इनको जो है कौन इसको मिनिस्ट्री देखता है? Ministry of health, ministry of finance, ministry of social justice, ministry of education. Class के स्टार्ट में मैंने बताया होगा, अशोक जी थे क्लास में, कि मैंने बताया था ये योजनाएं मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस भारत सरकार के द्वारा लॉन्च की गई हैं, तो इसको देखता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। <clears throat> अगला है, can a person enrol in both P M J J B Y, P M S B Y? क्या दोनों इन योजनाओं का में इनरोलमेंट कर सकता है? यस, नो, आप बताइए। यस, कर सकता है, दोनों योजनाओं में कर सकता है। अगर दोनों योजनाओं में किया और एक्सीडेंट से डेथ हो गई तो कितना रुपए मिलेगा राहुल जी? हाँ कृतिका जी, क्या नाम है? कृतिका, चार लाख मिल जाएगा।
चार लाख सर, चार लाख।
ओके कृतिका जी, मेरी आवाज़ आ रही है आप तक? तो अगर दोनों योजना में भाग लिया है तो और एक्सीडेंट से डेथ हो जाती है तो चार लाख मिलेंगे। और अगर सामान्य मृत्यु होती है, मतलब सुसाइड कर लिया, सुसाइड कर लिया है और दोनों योजनाओं में भाग लिया है, कितना मिलेगा राहुल जी?
नहीं मिलेगा सर।
कितना कितना मिलेगा? कुछ तो मिल
एक रुपया भी नहीं मिलेगा सर।
है मिलेगा।
नहीं मिलेगा सर।
सुसाइड के लिए तो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का तो मिलेगा।
नहीं सर, उसमें तो उसमें भी तो है ना सर कि सुसाइड कर लिया तो I think उसमें तो नहीं है।
भाई प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना क्या कहता है कि किसी भी कारण से मौत हो गई तो भी मिलेगा वो वो तो सामान्य मृत्यु पे भी मिलेगा। दारू पी पी के मर गया तो भी मिलेगा, सुसाइड कर लिया तो भी मिलेगा। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में तो कोई कंडीशन नहीं है।
सुसाइड
सुरक्षा बीमा।
तो सर सुसाइड सुसाइड कर लिया तो फिर सर नेचुरल डेथ कहाँ हो पाएगा वो हुआ।
भाई सुसाइड कर लिया, मृत्यु हुई कि नहीं?
जी सर।
मिलेगा। वो मृत्यु पर लिखा है, वैसा कोई ऐसा नहीं लिखा कि सामान्य मृत्यु, ऐसा मृत्यु।
अच्छा।
प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का मतलब है किसी भी कारण से मृत्यु हुई दो लाख मिलेगा। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना बोलता है कि एक्सीडेंट की वजह से मृत्यु हुई तो मिलेगा। तो मैं यहाँ पूछ रहा हूँ, दोनों स्कीम लिया हुआ है, एक्सीडेंट से डेथ हो जाती है तो चार लाख मिलेगा, लेकिन अगर सुसाइड कर लेता है तो एक के कारण से मृत्यु हुई तो दो लाख मिलेगा, दो लाख नहीं मिलेगा। ये ये उत्तर सही है। ठीक है।
ठीक ठीक सर।
प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना किसी भी कारण से मृत्यु हुई, जिसको आप नेचुरल डेथ कह रहे हैं, वो उस तरह से बांध मत लीजिए। मृत्यु हुई उसकी वजह को नहीं देखना है क्या वजह से मृत्यु, उसको दो लाख मिल जाएगा। ये सामाजिक सुरक्षा जो योजना है, है ना। और सुरक्षा बीमा योजना में एक्सीडेंट पर ही मिलेगा।
Okay sir.
ठीक, चलिए। What is the mode of premium payment for Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana, Suraksha Bima Yojana? ये एनुअली है प्रीमियम पेमेंट के लिए। हालांकि एनरोलमेंट के लिए क्वार्टरली भी दिया हुआ है आपको, एंट्री के आधार पर प्रीमियम अलग अलग दिया है, लेकिन यहाँ पर एनुअली आएगा इनका प्रीमियम पेमेंट के लिए। <clears throat> Which schemes required to Aadhaar number for enrolment? निम्नलिखित में से कौन सी योजनाएं हैं जो आधार नंबर चाहिए? पीएम तीन तीनों ही होगा, ऑल ऑफ the above है ना, ऑल ऑफ the above होगा, जिसमें आधार नंबर जो है मैंडेटरी कर दिया है। आजकल तो आधार नंबर सब में ही आधार बना दिया है। पैन कार्ड में भी आधार नंबर नहीं डालोगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट टैक्स कट जाएगा। तो काहे पैन कार्ड बनाए, आधार नंबर को शामिल करिए उसमें, है ना, इंटीग्रेट कर दीजिए। तो आधार नंबर जो है तीनों में चाहिए। अगला सवाल है, which schemes aims to encourage people to save for their retirement? निम्नलिखित में से कौन सी योजना है जो उत्साहित करता है, प्रेरित करता है लोगों को कि वो कुछ पैसा सेव करें ताकि वो जो अभी सेव किया पैसा है उनके रिटायरमेंट के बाद उनके मृत्यु तक काम आएगा। कौन सी योजना है राहुल जी? <clears throat> वो है अटल पेंशन योजना। वो है अटल पेंशन योजना। तो एक भारत सरकार ने महत्वाकांक्षी योजना बनाया अटल पेंशन योजना, जिसमें वो इनकरेज करता है लोगों को कि अभी आप कमाने लायक हो, थोड़ा थोड़ा पैसा जमा करिए, थोड़ा थोड़ा पैसा सेव करिए, ताकि ऐसे समय में जहाँ पर सक्षम हो जाएंगे, कमाने के लिए नहीं रहेंगे, उस समय वो आपके आजीविका के लिए काम आएगा। अगला सवाल है, what is the maximum age limit for receiving benefit under Atal pension Yojana? तो अटल पेंशन योजना में जो मैक्सिमम बेनिफिट लेने का जो एज है, मतलब पेंशन स्टार्ट होने का जो एज है, वो है सिक्सटी ईयर्स है। सिक्सटी ईयर्स के बाद जो है पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये मैक्सिमम एज लिमिट है। तो आशा करता हूँ कि आज के जो सवाल है आपको तरोताजा किए होंगे, है ना? मजा आया ना राहुल जी? थोड़ा, है ना?
जी सर।
हम्म। तो अ, है तो सरल टॉपिक है, लेकिन कुछ चीजें ऐसे पढ़ते रहने से क्लियरिटी आ जाती है, सफाई हो जाती है।
जी सर।
कुछ धुंध अगर सामने है तो वो भी छट जाती है। तो सामने क्या लिखा है पढ़िए जरा राहुल जी, कुछ लिखा है।
कड़ी से कड़ी जोड़ते जाओ तो जंजीर बन जाती है, मेहनत पे मेहनत करते जाओ तो तकदीर बन जाती है।
क्या बात है, क्या बात है। और ऐसी रात को पढ़ते रहो तो सफलता की तस्वीर बन जाती है। हम्म।
जी सर।
और लोग भले ही ताने मारते रहें, हम उनको इग्नोर करते जाएं तो एक तकरीर बन जाती है। मेहनत पे मेहनत करते जाओ तो तकदीर बन जाती है। और कड़ी से कड़ी जोड़ते जाओ तो जंजीर बन जाती है। और एक एक कड़ी जब जुड़ता है ना, तो वो कड़ी इतना मजबूत हो जाता है, जंजीर इतना मजबूत हो जाता है कि आप किसी को भी बांध लेते हो, नाव को बांध लेते हो, एक जहाज को बांध लेते हो, बांध लेते हो ना राहुल जी?
जी सर। जी सर।
तो भले ही एक क्लास छोटा है, हल्का है, लेकिन एक कड़ी की भांति है। एक कड़ी आप लिए, कल एक क्लास होगा उसको कड़ी बना लिए, ऐसे जोड़ते जाइए जोड़ते जाइए, तो एक सफलता के मजबूत जंजीर बन जाएगी और सफलता की तस्वीर आप उसमें टैग कर लोगे, आपके साथ साथ चलेगा, पतंग बन के उड़ता रहेगा, है ना? तो
जी सर।
आज भले ही थोड़ा सेशन लेट हुआ, लेकिन आप लोग जुड़े, क्योंकि हम लोग सब बैंकर हैं, बड़ा मुश्किल होता है समय निकालना, वो भी इतनी गर्मी होती है, तो यही समय थोड़ा राहत होता है। और जब भी समय मिले तो बिना शिकवा शिकायत के जो भी मौका मिले, जो भी अवसर मिले, आप उसमें तैयारी करते रहिए। और पढ़ने का अगर समय मिलता है तो सौभाग्यशाली अपने आप को महसूस करिए। साथ ही साथ अपने आ, जीवन को जरा सौभाग्यशाली मानते हुए हमेशा ही प्रार्थना के मोड में रहिए और धन्यवादी रहिए कि जीवन में तमाम चुनौतियों के बावजूद भी आपके पास एक उद्देश्य है, आपके पास एक जीवन है, आप बढ़िया तरीके से सांस ले पा रहे हैं, आपके पास एक आजीविका है, आपके पास भरपूर हंसने खिलखिलाने के लिए भगवान ने वो सारी चीज़ें दी हैं। तो आप हमेशा ही उसका आभार व्यक्त करिए और उनको जो है धन्यवाद करते रहिए और सीखते जाइए और कड़ी से कड़ी जोड़ते जाइए, एक जंजीर बन जाएगी, मेहनत से मेहनत करते जाइए, एक तकदीर बन जाएगी। तो इसी के साथ ये सेशन यही समाप्त करते हैं। आज उत्तराखंड ग्रामीण बैंक का रिजल्ट निकला, बहुत सारे साथियों के मैसेज आ रहे हैं, उनसे भी कभी बात कराएंगे ताकि आपको फ़ायदा होगा कि किस तरीके से जो है चीज़ों को उन्होंने सामना किया और इंटरव्यू में क्या क्या सवाल पूछे गए। बहुत जल्द उनसे वार्तालाप कराएंगे हम। आप आपके अच्छे कार्य निष्पादन, बेहतर स्वास्थ्य और शानदार सफलता की कामना करते हुए आपसे विदा लेते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ रात्रि। फिर मुलाकात करेंगे अगले सेशन में। Good night.
Good night sir.
Good night.
Good.